टीम इंडिया का एक बार फिर से वर्ल्ड कप जीतने का सपना तोट कया हार के बाद टीम इंडिया के कई खिलाडी दुखी नज़र आए रोहित मैदान से जाते वक्त इमोशनल हो गए विराट भी हार का गम नहीं छिपा पाए मौहमत सिराज को तो जस्परीद बुमरा को संभालना पड़ा कपतान रोहित शर्मा ने आस्ट्रिलिया से मिली छे विकेट की हार के बाद वर्ल्ड कप फाइनल में बल्ले बाजी अच्छी नहीं रही उन्होंने कहा कि हमारी बल्ले बाजी कमजोर थी इसलिए रेजर्ट्स हमारे पक्ष में नहीं थे लेकिन शेय पूरी टीम को जाता है हमारी टीम मजबूत थी मुझे गर्व है रोहित और टीम इंडिया के खिलाडी के चहरे पर जो हार है साफ तोर पर छलक रही थी ना केवल खिलाडियों के चहरे पर स्टेडियम में मौजूद दर्शकों के चहरे पर ट्रॉफी चूपने की निराशा साफ तोर पर देखी जा रही थी रोहित ने मैच के बाद बताया कि टीम इंडिया से आखिर चूप कहा हुई मैच के बाद रोहित ने कहा मैच का रिजल्ट भले ही उनके पक्ष में नहीं रहा लेकिन हम जानते हैं कि आज हमारा दिन नहीं था मुझे टीम पर गर्व है एहमदाबाद ने पहले बल्ले बादी करने उतुरी भारती टीम 240 रन के स्कूर पर सिमट गई इस लक्षे का बचाव करना मुश्किल था रोहित शर्मा ने कहा इमानदारी से कहूं तो अगर स्कूर में 20-30 रन और जोड़ते तो अच्छा होता जब केल राहुल और विराट कोली बल्ले बादी कर रहे थे तो उस समय लग रहा था कि हम अपनी टीम को 270-280 तक ले जाएंगे पर हमने लगातार विकेट गवा दिये रोहित ने आउस्ट्रेलिया के छटी बार चैंपियन बनने पर कहा आउस्ट्रेलिया ने तीन विकेट गवाने के बाद बड़ी पार्टनर्शिप की 240 जन बनाने के बाद हम चाहते थे कि शुरुवाती विकेट हमारी गेंदबाज जटके लेकिन श्रे ट्रेविस हैड और मारनस लावशेन को जाता है जिन्होंने हमें खेल से पूरी तरह बाहर कर दिया रोहित ने टॉस गवाने के बाद कहा था कि अगर वो टॉस जीतते तो भी बल्लेबाजी का फैसला करते उन्होंने कहा मुझे लगा था कि दिन की रोशनी में बल्लेबाजी करने के लिए ये विकेट बहतर है हम जानते थे कि ये दिन में खेलना बहतर रहेगा हम इस पर कोई बहाना नहीं बनाना चाहते थे हमने अच्छी बल्लेबाजी नहीं की लेकिन बड़ी साजेधारी करने के लिए उनके हैड और लाबुशेन को श्रे जाता है वहीं ऑस्ट्रेलिया एक कप्तान पैट कमिंस ने कहा मुझे लगता है कि हमने अंति मैच के लिए अपना बेस्ट पॉफोर्मेंस बचा कर रखा था कुछ खिलाडियों ने बड़े मैच में अच्छा प्रदर्शिन किया कमिंस आगे बोले आज हमने सोचा कि लक्षे का पीछा करना अच्छा होगा और ये आसान होगा फिछ काफी धीमी थी इस पिन नहीं हो रही थी हमने सही लेंथ पर गेंदबाजी की और उसका परियनाम मिला प्लेयर आफ दा मैच ट्रेविस हैट ने मैच के बाद कहा ये शानदार दिन रहा इसका हिस्सा बनकर रोमान्ची थूँ मैं थोड़ा नर्वस था लेकिन मारनच शानदार तरीकिस खेला और उसने पूरा दवाब खत्म कर दिया मुझे लगता है कि मिचल मार्श ने मैच के लैट तै कर दी थी हैड वर्ल्ड कप से पहले चोटिल थे उन्होंने कप्तान के टॉस जीत कर गेंदबालजी करने के फैसले की तारीफ की वे बोले पहले गेंदबालजी का फैसला शानदार था और जैसे जैसे मैच आगे बढ़ा विकेट बहतर होता गया इससे हमारी टीम को फायदा मिला सीधे तोर पर कप्तान रोहिश शर्मा ने उस बात की जानकारी थी वो बात रखी जो कि मैच में एक टर्निंग फैक्टर रहा टर्निंग पॉइंट रहा प्रोहिश शर्मा बोले सीधे तोर पर 20 से 30 रन हमने कम बनाए थे अगर ये रन और बनते तो कहीं ना कहीं हम मैच में वापसी करते मैच में खुद को देख पाते और परिणाम दूसरे होते शायद ये ट्रॉफी हमसे नहीं जोगते